नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे चैनल Kusum ki rasoi पर। तो आज हम बनाने वाले हैं व्रत में खाई जाने वाली साबूदाने की खिचड़ी। इसके लिए गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ा ली है और उसके अंदर डाल देंगे हम थोड़ा सा, फिर इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी मूंगफली और जब तक मूंगफली चटक ना जाए तब तक हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एंड दोस्तों, ऐसा कई बार होता है कि जब हम साबूदाने की खिचड़ी बनाते हैं तो वो बहुत चिपचिपी हो जाती है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी टिप दूंगी जिससे आपकी खिचड़ी कभी चिपचिपी नहीं होगी। और फिर जब ये अच्छे से गोल्डन फ्राई हो जाएंगे तब हम इसको अलग से निकाल लेंगे। और फिर उसी कढ़ाई के अंदर हम डाल लेंगे थोड़ा सा और तेल और साथ ही में उसको गर्म हो जाने देंगे। फिर इसके बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पे एक चम्मच जीरा और इसके साथ डाल देंगे थोड़ी सी कड़ी पत्ता भी। फिर जैसे ही चटक जाएंगे इसके अंदर हम डाल देंगे घिसा हुआ अदरक और साथ में बारीक कटी हुई मिर्ची। और इन सबको अच्छे से भून लेने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। अगर आप व्रत में टमाटर खाते हैं तो आप टमाटर डाल सकते हैं, वरना इसको अवॉइड कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। एंड फिर टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पे हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ आलू। एंड इसे हम छोटे साइज़ में ही लेंगे ताकि ये आलू अच्छे से जल्दी पक जाए। और हाँ दोस्तों, आपको टमाटर पहले नहीं डालना है, बाद में ही डालना है ताकि हमारे टमाटर थोड़े खड़े रहें। एंड आप चाहें तो यहाँ पे उबला हुआ आलू भी डाल सकते हैं। एंड इसके बाद हम डाल देंगे इसके अंदर सेंधा नमक, जो कि हम व्रत में खाते हैं, और साथ में थोड़ी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर। एंड इसके साथ डाल देंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर भी। फिर मसालों को अच्छे तरह से मिक्स कर लेने के बाद हम इसको ढक कर कम से कम पंद्रह मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि इसके आलू सारे अच्छे से पक जाए। एंड देखिए, मैं आपको एक आलू कट करके दिखाती हूँ, ये एकदम अच्छे से पक चुका है। तो जब आपके मसाले और आलू अच्छे से हो जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे साबूदाना, जिसको मैंने दस मिनट पहले ही भिगो के रखा था। एंड दोस्तों, यहाँ पे आती है मेन टिप। जब आप साबूदाना डालें उसी के अंदर हमको डाल देना है एक बड़ा चम्मच घी। यहाँ पर घी डालने से हमारे साबूदाना बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। एंड आपको हल्के हाथों से इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाना है। और फिर ज़रूरत पड़ने पे आप थोड़ा सा और घी भी डाल सकते हैं। इसके बाद पाँच मिनट आप इसको अच्छे से पक जाने दीजिए ताकि हमारे जो साबूदाने हैं अच्छे से गल जाए। एंड वैसे साबूदाना तो हम उपवास में खाते ही हैं, बट साथ ही में नाश्ते में भी बहुत अच्छा ऑप्शन होता है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि हमारे साबूदाना एकदम अच्छे से पक चुके हैं और ये बिल्कुल भी चिपके नहीं हैं। और फिर इसके अंदर हम ऐड कर देंगे मूंगफली, जिसको हमने पहले फ्राई किया था, और उसी के साथ थोड़ा सा धनिया। और आखिर में डालेंगे इसके अंदर नींबू का रस और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए था ना कितना ईजी साबूदाने की खिचड़ी को बनाना। तो अगर आप भी मेरी तरह इस खिचड़ी को बनाएंगे तो आपकी खिचड़ी कभी नहीं चिपकेगी और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। और दो मिनट इसको पकाने के बाद देखिए हमारी साबूदाने की खिचड़ी बनकर एकदम तैयार हो चुकी है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।